अष्टम भाव, जिसे मृत्यु का कारक कहा जाता है, अष्टम भाव रोग का कारक भी है और ये गुप्त स्थान है, मतलब अज्ञात चीजों का कारक ग्रह जो भाव है वो है अष्टम भाव। और अष्टम भाव का स्वामी अर्थात अष्टमेश, वह इन सब का मुख्य कारक बनता है। जब अष्टमेश की दशा आती है तब कैसा परिणाम देगा, क्योंकि अष्टमेश त्रिक भाव में से एक होता है, उनका स्वामी होता है। अष्टमेश की दशा वैसे अच्छी नहीं कही जाती है क्योंकि यह विपत्ति लाती है, ये शत्रु भय लाती है, ये धन की हानि करती है और आपके जीवन में चिंता कलेश लाती है। अगर अष्टमेश की दशा में पाप ग्रह की अंतर्दशा आ जाए तो व्यक्ति के जीवन में धन का नाश होता है, उसके यश की हानि होती है और शत्रु भय होता है, उसकी प्रतिष्ठा दांव पे लग जाती है और जीवन में कई कष्ट और कलेश आते हैं। अष्टमेश की दशा में कई लोग बड़े विपत्ति में पड़ जाते हैं, यहाँ तक कि कई लोगों को मृत्यु के घास में जाते भी देखा गया है, क्योंकि ये मृत्यु तुल्य कष्ट देते हैं। लेकिन इनका उपाय किया जाए तो इनके कष्टों में कुछ कमी लाई जा सकती है। अगर अष्टमेश की दशा हो और उसमें द्वितीयेश का अंतर्दशा आ जाए तो यह बहुत ही तकलीफदायक होता है, मृत्यु कारक होता है, क्योंकि द्वितीयेश जो होता है वो अष्टम से अष्टम होता है, तो डबल अष्टम हो गया, अर्थात व्यक्ति के जीवन में भयावह परिस्थिति बन जाती है। उसमें भी अगर मंगल का संबंध या शनि का संबंध इन दोनों भावों में बनता हो तो दिक्कत होता है। खास करके मंगल और राहु का संबंध अगर अष्टम से हो तो एक्सीडेंट के योग भी बन सकते हैं। अष्टम की दशा में अक्सर शिव जी की पूजा करें, शिव जी के मंत्रों का जाप करें, खास करके ओम नमः शिवाय जैसे कि, या फिर महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युर्मुक्षीमामृतात्। शिव जी का रुद्राभिषेक करें और कोई भी बुरे काम करने से बचे। अष्टमेश की दशा हो तो अष्टमेश के मंत्रों का जाप करें, पूजा आराधना करें, लेकिन हाँ, उनके कलर से बचे। अर्थात अगर अष्टमेश शनि है तो काले या नीले कलर के कपड़े ना पहने और भोजन में भी इन कलर का उपयोग ना करें। अगर अष्टमेश शुक्र है तो सफ़ेद कलर से बैर करें, अष्टमेश बुध है तो हरे कलर से बैर करें, और अगर अष्टमेश बृहस्पति है तो पीले कलर के कपड़े ना पहने या पीले कलर के खाद्य पदार्थ ना खाएं। अष्टमेश की दशा अक्सर तकलीफदायक होती है क्योंकि ये त्रिक भाव में से एक है, ये अशुभ मानी जाती है, ये कष्ट कलेश देती है, इसलिए इनका उपाय अवश्य करें।